नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Nai Umang में। तो आज हम इस वीडियो के माध्यम से बात करने वाले हैं, अभी हाल ही में झारखंड में JSSC ने एक नई भर्ती का Notification जारी किया है। वो किस चीज का है? Jharkhand police excise constable recruitment 2022 का Notification जारी किया गया है। तो इस वीडियो के माध्यम से हम चर्चा करने वाले हैं कि Jharkhand Police Excise Constable का Selection Process क्या रहेगा, Jharkhand Police Excise Constable का Exam Pattern क्या होगा, Jharkhand Police Excise Constable का Syllabus क्या रहेगा, Jharkhand Police Excise Constable की Salary क्या रहेगी, और भी बहुत सारी बातें जो कि आपको JSSC Police Excise Constable Online application form 2022 के बारे में जानना जरूरी है। बहुत सारी बातें हम इस वीडियो के माध्यम से क्लियर करने वाले हैं। अगर आपके मन में कोई डाउट रह जाता है या फिर आपको कोई चीज समझ में नहीं आती तो आपको इसी वीडियो डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिल जाएगा, आप उस पर क्लिक करके सारी जानकारी देख सकते हो। इसके अलावा आप नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में भी कमेंट करके अपने डाउट क्लियर कर सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं आज की जानकारी को। जानकारी किस चीज के बारे में है? JSSC Excise Constable Vacancy 2022 का Notification आपका जारी कर दिया गया है। झारखंड कर्मचारी चयन आयोग यानी जेएसएससी ने एक्साइज कांस्टेबल की भर्ती के लिए एक अधिसूचना जारी की है। इस अधिसूचना के अनुसार जेएसएससी ने एक्साइज कांस्टेबल यानी JECCE के पाँच सौ तिरासी पदों के लिए ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए हैं। योग्य और इच्छुक उम्मीदवार 25 फरवरी 2022 से 26 मार्च 2022 तक आधिकारिक वेबसाइट के माध्यम से जेएसएससी में JSSC Excise Constable भर्ती 2022 के लिए आवेदन कर सकते हैं। यहां हम Jharkhand excise constable online form 2022 के अन्य विवरण जैसे कि इसके लिए आयु सीमा क्या होगी, शैक्षणिक योग्यता क्या रहेगी, Selection Process क्या होगा, आवेदन शुल्क क्या रहेगा, इसका Exam Pattern क्या होगा, इसका Syllabus क्या रहेगा और इसके लिए आवेदन कैसे करें आदि के बारे में विस्तृत रूप से चर्चा करने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले अपन बात कर लेते हैं वैकेंसी डिटेल के बारे में, यानी JSSC Excise Constable का जो वैकेंसी डिटेल है उसके बारे में अगर बात करें तो जनरल कैटेगरी के लिए दो सौ सैंतीस पोस्ट है, ईडब्ल्यूएस के लिए उनसठ पोस्ट है, बीसी कैटेगरी के लिए बत्तीस पोस्ट है, ईबीसी के लिए पचास पोस्ट है, एससी के लिए सत्तावन पोस्ट है और एसटी के लिए अगर बात करें तो एक सौ अड़तालीस पोस्ट है। अगर टोटल पदों की बात करें तो पाँच सौ तिरासी पदों के लिए क्या आपसे ऑनलाइन आवेदन है वो मांगे गए हैं। चलिए बात कर लेते हैं इन पदों के लिए आपकी शैक्षणिक योग्यता क्या होनी चाहिए। शैक्षणिक योग्यता के बारे में अगर बात करें तो उम्मीदवार किसी भी मान्यता प्राप्त शिक्षा बोर्ड से दसवीं कक्षा पास होना चाहिए। अगर आपने मैट्रिक पास कर रखी है किसी भी मान्यता प्राप्त शिक्षा बोर्ड से तो आप JSSC Excise Constable भर्ती 2022 के लिए अप्लाई कर सकते हैं। चलिए बात करते हैं इन पदों के लिए आपकी आयु सीमा क्या रहने वाली है। आयु सीमा के बारे में अगर बात करें तो मिनिमम एज आपकी 18 वर्ष होनी चाहिए और मैक्सिमम एज आपकी 25 वर्ष हो सकती है। इसके अलावा जो आपको ऊपरी आयु में छूट दी जाती है, जो सरकारी नौकरी के अनुसार, सरकारी नौकरी में सरकारी नियमों के अनुसार जो आपको आयु में छूट दी जाती है वो छूट आपको यहाँ पे भी प्रदान की जाएगी। चलिए बात करते हैं इंपॉर्टेंट डेट के बारे में।
तो JSSC excise constable online application form भरने की स्टार्टिंग डेट के बारे में अगर बात करें तो 25 फरवरी 2022 से आप अपना फॉर्म भर के भरना शुरू कर सकते हो। अगर बात करें Jharkhand SSC excise constable form भरने की लास्ट डेट के बारे में तो आप 26 मार्च 2022 तक अपना फॉर्म भरकर जमा करवा सकते हो। अगर बात करें फ़ीस जमा करवाने की लास्ट डेट के बारे में तो आप उनतीस मार्च 2022 तक आप अपनी फ़ीस जमा करवा सकते हो। अगर आप फॉर्म में कोई करेक्शन करना चाहते हो या फिर कोई एडिट करना चाहते हो तो आप 2 मार्च से लेकर 4 मार्च तक इसमें एडिट भी कर सकते हो। चलिए बात कर लेते हैं अब कि एप्लीकेशन फ़ीस क्या रहेगी इसमें। एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में अगर बात करें तो जनरल, ओबीसी और बीसी कैटेगरी के लिए सौ रुपये फ़ीस रखी गई है। एससी और एसटी कैटेगरी के लिए आपकी पचास रुपये फ़ीस है वो रखी गई है। इसके अलावा जो आपको आयु, जो फ़ीस में यानी जो आपको फ़ीस का भुगतान करना है वो ऑनलाइन माध्यम से करना होगा, जैसे कि डेबिट कार्ड हो गया, क्रेडिट कार्ड हो गया, नेट बैंकिंग हो गया आदि के माध्यम से आप अपनी फ़ीस का भुगतान कर सकते हो। अब बात करते हैं JSSC excise constable selection process के बारे में। अगर बात करें इसका Selection Process क्या रहने वाला है तो इसमें सबसे पहले आपका फ़िज़िकल एंड्योरेंस टेस्ट होगा, पीईटी और पीएसटी कंडक्ट किया जाएगा। उसके बाद रिटन एग्ज़ाम होगा, उसके बाद आपका मेडिकल होगा। इन तीन चरणों से गुजरने के बाद आपको फाइनल सिलेक्शन दिया जाएगा। चलिए बात कर लेते हैं जो सबसे पहले कि JSSC Excise Constable का जो फ़िज़िकल स्टैंडर्ड टेस्ट होगा उसमें आपसे क्या क्या करवाया जाएगा। जो Jharkhand excise constable physical standard की अगर बात करें तो जनरल कैटेगरी के लिए हाइट और चेस्ट की अगर बात करें तो कम से कम 160 सेंटीमीटर आपकी हाइट होनी चाहिए और इक्यासी सेंटीमीटर आपकी चेस्ट है वो होनी चाहिए। BC and EBC male candidate की अगर बात करें तो मिनिमम 160 सेंटीमीटर आपकी हाइट होनी चाहिए और इक्यासी सेंटीमीटर आपकी चेस्ट होनी चाहिए। एससी एसटी मेल कैंडिडेट की अगर बात करें तो कम से कम आपकी हाइट है वो 155 सेंटीमीटर होनी चाहिए और जो चेस्ट आपकी वो 79 यानी उन्यासी सेंटीमीटर आपकी होनी चाहिए। इसके अलावा अगर बात करें फीमेल कैंडिडेट की तो आपकी जो कम से कम हाइट है वो एक सौ अड़तालीस सेंटीमीटर आपकी होनी चाहिए ऑल कैटेगरी फीमेल के लिए। तो ये हो गया आपका हाइट और चेस्ट। इसके बाद अगर बात करें कि फ़िज़िकल टेस्ट में आपसे क्या क्या करवाया जाएगा तो JSSC excise constable physical test की अगर बात करें तो मेल कैंडिडेट के लिए 10 किलोमीटर की रनिंग है वो आपको 60 मिनट में पूरी करनी है। फीमेल कैंडिडेट के लिए 5 किलोमीटर की रनिंग है वो आपको 40 मिनट में पूरी करनी है। तो ये आपके इवेंट हो गए जो आपको फ़िज़िकल स्टैंडर्ड टेस्ट और फ़िज़िकल एंड्योरेंस टेस्ट में आपसे क्या करवाए जाएँगे। जब आप फ़िज़िकल क्लियर कर लोगे तो आपको रिटन एग्ज़ाम के लिए बुलाया जाएगा। तो आपका रिटन एग्ज़ाम क्या रहने वाला है, तो चलिए बात कर लेते हैं Jharkhand SSC excise constable written exam pattern 2022 के बारे में। तो JSSC excise constable exam pattern 2022 आपका क्या रहने वाला है इसमें इसमें अगर बात करें तो पेपर फ़र्स्ट होगा इसमें लैंग्वेज का, तो 360 नंबर का होगा, 120 क्वेश्चन होंगे और दो घंटे का आपको समय दिया जाएगा। पेपर सेकंड आपका रीजनल ऑफ़ ट्राइबल लैंग्वेज का होगा, यानी भाषा से संबंधित होगा, 300 क्वेश्चन होंगे।
तीन सौ नंबर का होगा, सौ पर्सन होंगे, दो घंटे का आपको समय दिया जाएगा। पेपर थर्ड आपका जनरल नॉलेज का होगा, जिसमें 360 नंबर का होगा 120 क्वेश्चन होंगे और दो घंटे का आपको समय इसमें दिया जाएगा। अगर बात करें कि टोटल अगर बात करें तो 1020 नंबर का होगा 340 क्वेश्चन आपको दिए जाएँगे और छह घंटे का आपको समय दिया जाएगा। तो चलिए सबसे पहले अपन बात कर लेते हैं कि पेपर फ़र्स्ट में जो आपका Exam Pattern होगा, उसका Syllabus और उसका Exam Pattern क्या रहने वाला है। तो बात करते हैं पेपर फ़र्स्ट का Exam Pattern क्या होगा, जो लैंग्वेज संबंधित होगा। तो इसमें हिंदी कॉम्प्रिहेंशन के 20 क्वेश्चन आएँगे 60 नंबर का होगा। हिंदी ग्रामर के 60 क्वेश्चन आएँगे 180 नंबर का रहेगा। इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन के 10 क्वेश्चन आएँगे 30 नंबर का रहेगा। इंग्लिश ग्रामर के 30 क्वेश्चन आएँगे 90 नंबर का रहेगा। टोटल अगर बात करें तो आपको दो घंटे का समय दिया जाएगा 120 क्वेश्चन होंगे 360 नंबर का आपका पेपर है वो कंडक्ट किया जाएगा, जो आपका लैंग्वेज से संबंधित होगा। इसमें आपकी नेगेटिव मार्किंग होगी, वो होगी आपकी एक बटे थर्ड, यानी एक नंबर आपका काट लिया जाएगा, तीन क्वेश्चन गलत होती। तो अब बात कर लेते हैं, यानी आप एक क्वेश्चन गलत करते हो तो आपका एक क्वेश्चन वो तीन नंबर का है तो अगर आप एक गलत करते हो तो आपके एक नंबर वो काट लिया जाएगा। अब बात करते हैं पेपर सेकंड का Exam Pattern वो क्या रहने वाला है। तो आपके बहुत सारी भाषाएँ उनमें से एक भाषा चूज़ करनी होगी, जो इलेक्टिव सब्जेक्ट होंगे, हिंदी, इंग्लिश, उर्दू, संताली, बांग्ला, मुंडा, खरिया, कुरमाली, नागपुरी, इसके अलावा उड़िया और संस्कृत। इनमें से कोई एक चूज़ करनी है और इसमें 100 क्वेश्चन पूछे जाएँगे 300 नंबर का होगा, नेगेटिव मार्किंग आपकी एक नंबर की होगी, दो घंटे का आपको समय वो दिया जाएगा। चलिए अब बात कर लेते हैं इसमें पेपर थर्ड का आपका जो Exam Pattern है वो क्या रहेगा। तो पेपर थर्ड में क्या होगा, जनरल अवेयरनेस के 40 क्वेश्चन आएँगे 120 नंबर के, दो घंटे का आपको टोटल पेपर के लिए समय दिया जाएगा। जनरल नॉलेज जो कि झारखंड जी की आएगी आपकी 50 क्वेश्चन 150 नंबर के, जनरल साइंस आएगी आपकी 20 क्वेश्चन 60 नंबर के और जनरल मैथमेटिक्स आपकी 10 क्वेश्चन आएँगे 30 नंबर के। टोटल आपको दो घंटे का समय दिया जाएगा और 120 क्वेश्चन आपसे पूछे जाएँगे 360 नंबर का आपका पेपर वो आयोजित किया जाएगा। अब बात कर लेते हैं पेपर थर्ड का आपका Syllabus है वो क्या रहेगा। तो जनरल अवेयरनेस का Syllabus क्या रहेगा, इसमें करंट अफेयर आएगी, इसमें knowledge about the state of Jharkhand, economics, history, constitution of India और पॉलिटिक्स से संबंधित आप क्वेश्चन आप पूछे जाएँगे। तो सबसे ज्यादा इसमें मार्जिन है वो करंट अफेयर का रहेगा, तो आपको करंट अफेयर है वो आपको अच्छी तरह से तैयार कर लेनी है। बात करते हैं झारखंड जीके की, तो झारखंड जीके में आपसे पूछा जाएगा झारखंड राज्य के भूगोल, इतिहास, सभ्यता, संस्कृति, भाषा, साहित्य, स्थान, खान खनिज, उद्योग, राष्ट्रीय आंदोलन में झारखंड का योगदान, विकास योजनाएँ और खेल और खिलाड़ी से संबंधित आपके क्वेश्चन इसमें पूछे जाएँगे।
बात कर लेते हैं जनरल साइंस का, तो सामान्य विज्ञान के प्रश्न में दिन प्रतिदिन के अवलोकन एवं अनुभव पर आधारित विज्ञान की सामान्य समझ एवं परिबोध से संबंधित विषय रहेंगे। जैसा कि एक सुशिक्षित व्यक्ति से जिसने किसी विज्ञान विषय का विशेष अध्ययन किया वह अपेक्षित है। तो इसमें आपकी जनरल साइंस आएगी, जो आपकी डेली यूजेज की साइंस होती है वो इसमें पूछी जाएगी। इसके अलावा आपको आपकी जो जनरल मैथमेटिक्स आएगी वो आपकी दसवीं तक आपने जो पढ़ा है उससे संबंधित आप एक क्वेश्चन है वो पूछे जाएंगे। तो ये हो गया आपका Syllabus. जब आपका फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा तो आपकी Salary क्या रहेगी। Jharkhand Police Excise Constable Salary बारे में अगर बात करें तो उन्नीस हजार नौ सौ रुपया से लेकर आपके तिरसठ हजार दो सौ रुपये पर मंथ के हिसाब से आपको Salary दी जाएगी। तो इसमें बहुत अच्छी Salary है, अगर आप योग्यता रखते हो तो आपके फॉर्म में वो जरूर अप्लाई करना चाहिए। तो ये तो थी आज की एक छोटी जानकारी जिसके माध्यम से हमने डिस्कस किया कि अभी हाल ही में झारखंड में एक्साइज कांस्टेबल की वैकेंसी का Notification जारी किया गया है। इसके अलावा हमने चर्चा की है कि JSSC Excise Constable का Selection Process क्या रहेगा, JSSC Excise Constable का Exam Pattern क्या होगा, JSSC Excise Constable का Syllabus क्या रहेगा, JSSC Excise Constable की Salary क्या रहेगी, और भी बहुत सारी बातें जो आपके मन में डाउट पड़ी थी वो सारी बातें हमने यहाँ पे क्लियर कर दी है। आशा करते हैं हमने आपको जो जानकारी प्रोवाइड करवाई है वो आपको अच्छी लगी और समझ में आई है। अगर जानकारी अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। अगर आप चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और साथ में आपको एक बेल आइकन दिख रहा उसको आपको प्रेस कर लेना ताकि जब भी कोई नई जानकारी डाल जाए आपके पास उसका Notification आ जाए और आप जल्द से जल्द क्यों जानकारी ज्वाइन कर सको। तो आज की जानकारी बस इतना ही, मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।